जय हिंद हमारे सभी व्यूअर्स को। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Army Intelligence Corps के बारे में। जी हाँ, Army Intelligence Corps एक ऐसा, ऐसी टुकड़ी है इंडियन ARMY की जो कि खासकर आपका इंटेलिजेंस का काम करती है। जब मैं बात करता हूँ इंटेलिजेंस की तो उसको कहते हैं हम जासूसी, ठीक है। तो इंडियन ARMY की एक ऐसी जासूसी यूनिट है जो कि आर्मी के अंदर और आर्मी के बाहर जो कुछ भी काम है जासूसी से रिलेटेड, अगर कहीं पे आपको रेकी करनी है, कहीं किसी, किसी के बारे में इंफॉर्मेशन निकालनी है, कहीं पे कोई अगर सस्पिशियस मूवमेंट हो रहा है उसको पता करना है, तो ये यूनिट है जो कि सबसे पहले जाके वहाँ पे से इंफॉर्मेशन निकाल के लाती है और बताती है आर्मी को, सतर्क करती है आने वाले थ्रेट्स के लिए। और इसके अलावा अगर आपको army corps, army intelligence corps join करनी है तो कैसे आप ज्वाइन करोगे, क्या उसका प्रोसीजर है, वो सब बातें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो मेक श्योर करें आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और हमारी बाकी वीडियोस को भी आप लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, सो that आप अग्निवीर भर्ती से रिलेटेड सभी अपडेट से जुड़े रहें। और जो सब बच्चे अग्निवीर की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अग्निवीर फिजिकल अकेडमी हमने स्टार्ट कर दी है, जिसमें कि 90 डेज़ का आपका ट्रेनिंग मॉड्यूल होने वाला है। अकोमोडेशन एंड फूड्स में आपको हम प्रोवाइड करने वाले हैं, ट्रेनिंग देंगे आपको एक्स पैरा एस एफ ऑपरेटिव और वीकली बेसिस पर होंगे आपके गेस्ट लेक्चर्स। तो जो सब बच्चे हमसे जुड़ना चाहते हैं हमें इन नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप वो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जैसे मैंने आपको बताया, Army Intelligence Corps एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है इंडियन ARMY के अंदर जो कि खासकर इंटेलिजेंस का काम देखती है, ठीक है। इनका काम होता है timely, relevant, accurate and synchronised intelligence पहुंचाना आर्मी तक, मतलब समय से समय रहते बिल्कुल सटीक इंफॉर्मेशन जो कि हम आगे जाके अप्लाई कर सके अपने प्लान में, वो आर्मी को देना, ताकि एक ऐसा प्लान बना, बनाया जा सके जो कि आने वाली, जो हमारे को मुसीबत आने वाली है उसमें हम उसको पूरा अच्छे से टैकल कर सके। 1941 में इस पलटन का गठन हुआ था इंडियन ARMY में, ठीक है, जो कि आप देख सकते हो कि हमारी आज़ादी से पहले से ही है ये, ठीक है। और आज की डेट में Army Intelligence Corps खाली इंडिया में नहीं, इंडिया के बाहर भी जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ पर अपनी सर्विस दे रही है। ऑब्वियसली देखो, इनका काम रॉ सी आई ए जैसा ही होता है, अंडर कवर ये लोग होके चलते हैं। और एक बात मैं आपको बताऊं, जो Army Intelligence Corps के बंदे होते हैं, जो भी इनमें नौकरी करते हैं, वो लोग अपनी वर्दी तक नहीं पहनते अपनी पूरी सर्विस में। बहुत एक, एक आध कुछ ऐसा मोमेंट आता है जब ये लोग अपनी वर्दी पहनते हैं, क्योंकि काम ही इनका ऐसा है कि इनको अंडर कवर रहना है, राइट। इनका जो मोटो है, मोटो है इनका सदा सतर्क, इनका मोटो है कि सदा सतर्क ये लोग रहते हैं। इसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया, जो भी कुछ suspicious activity, counter terrorism activity, अगर कुछ भी गलत होने वाला है कंट्री में, तो उसको पहचानना, आइडेंटिफाई करना और न्यूट्रलाइज मतलब निस्तानाबूद भी करने का काम इस यूनिट का होता है।
ठीक है, अब जो लोग Army Intelligence Corps को ज्वाइन करते हैं उनकी ट्रेनिंग होती है पुणे में, मतलब पुणे में ही इनका ट्रेनिंग सेंटर है। और इस यूनिट में आर्मी, नेवी और एयरफोर्स और इसके अलावा paramilitary forces and civil intelligence agencies जैसे रॉ और एनआईए भी इसमें शामिल होती हैं। और इसके साथ साथ फ्रेंडली फॉरेन कंट्रीज़ के जो हमारे आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के पर्सनल्स होते हैं वो भी इसमें मिलकर अपना योगदान देते हैं। ठीक है, इसके साथ साथ मिलिट्री इंटेलिजेंस कोर में कोई भी अगर थ्रेट आने वाला होता है तो इनका मेन उद्देश्य ये होता है कि थ्रेट को आप पहले से पहचानो और उसको न्यूट्रलाइज करो। ठीक है, और कई सालों से हमारी Army Intelligence Corps, अब जैसे मैंने आपको बताया कि ये आज़ादी से पहले से बनी हुई यूनिट है, तो इन ये लोग बहुत सालों से हमारे भारत की रक्षा करते हुए आ रहे हैं और बट हम इनको, इनकी जो ब्रेवरी है ये बाहर निकल के नहीं आ पाती, क्योंकि इनका काम ही है अंडर कवर होके अपने मिशन को अंजाम देने का, राइट। या इमेज में आप देख सकते हो ये है हमारे मेजर मोहित शर्मा साहब। ठीक है, ऑल्दो ये Army Intelligence Corps से ताल्लुकात नहीं रखते हैं, बट इन्होंने जो काम करे हैं वो अपने आप में एक जासूस वाले काम है। इनकी स्टोरी आप सबको पता ही है कि कैसे ये आतंकवादियों के बीच में रहे इतना टाइम, लास्ट में उनका ही एनकाउंटर करके वापस भी आ गए, जिसके लिए इनको बाद में मेडल भी मिला। <clears throat> ठीक है, अब जो सब बच्चे ज्वाइन करना चाहते हैं Army Intelligence Corps, उसके लिए आपको हर साल Army Intelligence Corps अपने वैकेंसीज निकालती है, जो कि वॉलंटरी बेसिस पर आप जिसके लिए अप्लाई कर सकते हो। उसमें एक इनका टेस्ट होता है जिसको कि साइकोमेट्रिक टेस्ट कहा जाता है, जिसमें कि आपकी मेंटल मेंटालिटी चेक करी जाती है। ठीक है, और इसके बाद अगर आप पास हो जाते हो उस टेस्ट में, देन आपको ट्रेनिंग से गुजरना पड़ता है। ट्रेनिंग में आपकी मेंटल एबिलिटी, फिजिकल एबिलिटीज़ सब टेस्ट होती हैं। ठीक है, और एक बार जब आप पास कर लेते हो तो आप मिलिट्री इंटेलिजेंस को ज्वाइन कर लेते हो। अब मैं बता दूं जिनको लग रहा है कि ईजी है, ये बिल्कुल भी ईजी नहीं है, क्योंकि इसमें जो सीट्स होती है बहुत लिमिटेड सीट्स होती हैं। यूँ मान के चलिए साल की 10 से 15 सीटें ही आती हैं। ठीक है, तो अगर जब 10 से 15 सीटें ही हैं तो आपको आपकी ट्रेनिंग के दौरान technical knowledge, non technical knowledge दोनों आना चाहिए। और इसके साथ साथ आप अपनी जो थ्रू आउट सर्विस है, आपके सर्विस में भी आप एक अच्छे कैंडिडेट होने चाहिए। ऐसे नहीं कि आपका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत बेकार है और आप इंटेलिजेंस कोर में जाके आपने सर्व कर लिया और आपको नंबर मिल गया, नहीं, ऐसा नहीं होता है। आपको औरों से अलग होना पड़ेगा, आपका जो फिजिकल और मेंटल एबिलिटीज़ है औरों से अलग होनी चाहिए, डिसिप्लिन्ड आप होने चाहिए, टीम वर्क आपको करना आना चाहिए और आपके आसपास के लोगों के साथ आपको घुलना मिलना अच्छे से आना चाहिए। तो ये सब चीज़ें आपके अंदर होनी चाहिए, क्वालिटीज़, अगर आपको Army Intelligence Corps ज्वाइन करनी है। तो जो सब बच्चे सोच रहे हैं इसमें जाने का, वो क्या कर सकते हैं, वो अपनी करंट अफेयर्स को, अपनी मेंटल एबिलिटीज़ को और अपने फिजिकल स्ट्रेंथ्स को अभी से स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। और ये खासकर मैं बोल रहा हूँ अग्निवीर, हमारे आने वाले अग्निवीर के लिए। आप अपनी अग्निवीर की ट्रेनिंग आपकी जब पूरी हो जाएगी, फिर उसके बाद आप अपने चार साल का टेन्योर कार्ड दोगे, तो उसके बाद भी आप इस Army Intelligence Corps में जा सकते हो, बट उसके लिए आपको अभी से अपना ट्रैक रिकॉर्ड अच्छे से रखना होगा।
तो आई होप आपको पता चल गया होगा Army Intelligence Corps के बारे में। तो आज का वीडियो यहीं तक। वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल जैसे कि Facebook और Instagram में जाके फॉलो कर सकते हैं। वहाँ भी आपको हम सेम नाम Agniveer Online से मिलेंगे। तो अभी जाइए, फॉलो कीजिए और ऐसे ही प्यार देते रहिए। जय हिंद।